Hello friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में आप लोग एक ऐसा फेस पैक लाई हूँ जो आपकी स्किन को बिल्कुल टाइट कर देगा। अगर आपके फाइन लाइन्स की प्रॉब्लम है, झुर्रियों की प्रॉब्लम है और आपकी स्किन ढीली हो चुकी है तो इसको लगाते ही 10 मिनट के बाद आप, आपकी स्किन बिल्कुल टाइट हो जाएगी, आपकी फाइन लाइंस की प्रॉब्लम चली जाएगी और आपकी ताकि आपकी जो स्किन की एज है 10 साल कम हो गई है। जी तो फ्रेंड्स इस फेस पैक में एक ऐसा जादू है जिसे लगाने के 10 मिनट के बाद ही आपकी Skinwhitening, glowing, शाइनिंग होगी और आप इसका यूज वीक में 1 या 2 बार कर रहे हो तो आपकी स्किन बिल्कुल टाइट रहेगी, बेदाग रहेगी, एक चमक रहेगी और आपका जो कलर है वो भी फेयर होगा और आपकी स्किन के दाग धब्बे चले जाएंगे, आंखों के नीचे डार्क सर्कल से वो, वो चली जाएगी। और आप किसी शादी या पार्टी में जा रहे हो और आपने फेशियल नहीं करा पाए हो किसी भी वजह से, तो बस आप इस फेस पैक को 1 घंटे पहले लगा लें। आपकी स्किन इतनी चमकदार, इतनी ग्लो करेगी कि आपको लगेगा कि आपने बहुत ही महंगे फेशियल कराए हैं, क्योंकि आप जो बहुत महंगे फेशियल कराते हो ना वो भी 10 मिनट के बाद वो असर नहीं दिखाता है, क्योंकि उसको टाइम लगता है, 24 घंटे लगते हैं, 6-7 घंटे लगते हैं, तब आपके चेहरे पर वो ग्लो, वो साइन आती है। मार्केट वाले जो आप फेशियल कराते हो, पार्लर वाले जो आप फेशियल कराते हो, वो जस्ट आपके चेहरे पे चमक नहीं देता है, मगर ये जो फेशियल है, ये जो फेस पैक है, आपके चेहरे पे तुरंत ही असर दिखाएगा। अगर आप चाहते हो कोई ऐसा फेस पैक ढूंढ रहे हो कि जिससे लगाते तुरंत ही आपके चेहरे पे एक निखार आ जाए, तो इससे अच्छा फेस पैक नहीं। मैंने अपने चैनल पे बहुत सारी कलर को फेयर करने के लिए, स्किन को टाइट करने के लिए बहुत सारी होम रेमेडी डाल रखी है। अब इसका ये मतलब नहीं कि मैं जितनी भी डालती हूँ सबको ट्राई करो, ऐसा नहीं, जो आपकी स्किन को सूट करता हो आप उसी को यूज करो, एक ही होम रेमेडी करो। और ये जो फेस पैक मैं आपको बता रही हूँ, इसे आप किसी शादी पार्टी में जाने के पहले आप इसको यूज करके देखो, फिर मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि ये कैसा असर करता है। तो चलिए देख लीजिए इसे कैसे बनाना। मैं वो फेस पे लगा के दिखाऊंगी आप लोग को, असर ही नहीं दिखता। तो इसके लिए मैं क्या करूं, मैं किसको लाऊं, कोई भी कैमरे के सामने मेरे नहीं आना चाहता मेरे, तो प्लीज़ आप एक बार इसे ट्राई कीजिए, खुद ही देखिए, आपको खुद ही असर दिखेगा। हाँ, किसी के ऊपर मैं करके क्या दिखाऊं। तो चलिए फ्रेंड्स देख लीजिए। और इसके पहले मुझे आप लोग से एक रिक्वेस्ट भी करना है, मेरा एक चैनल और भी है indian youtuber Babita Raj, तो प्लीज़ आप उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उसको बहुत सारा प्यार और बहुत बहुत thank you मैं बोलती हूँ। और
फ्रेंड्स इस फेस पैक को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बाउल लिया। इसके बाद आपको लेना है दही 1 स्पून, और दही हमारे स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। हमारी स्किन अगर ड्राई है, रूखी, बेजान सी है तो उस पर एक चमक लाता है और 6 मंथ बेबी जैसे हमारी स्किन को बना देता है। आप इसका यूज कर रहे हो किसी भी फेस पैक में या डेली आप दही से ही अपने फेस को मसाज कर रहे हो, तो अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है ना तो बिल्कुल आपकी स्किन बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती है। तो मैं यहाँ पे 1 स्पून दही लूँगी और दही हमारी स्किन को कलर को फेयर करती है, हमारी स्किन टोन को लाइट करके। अब इसके बाद आपको लेना है एग, एक अंडा, और अंडे का आपको पीला भाग लेना है जो आपकी स्किन को टाइट करेगा, वाइट करेगा और आपके कलर को फेयर करेगा। अब ये सोच रहे हो कि अंडा बदबू करता है। जी हाँ, अंडा तो बदबू करता है, मगर आपको कुछ पाने के लिए कुछ तो खोना पड़ेगा ही। यहाँ पे देखिए मैंने एग का येलो हिस्सा ले लिया। अब इसे अच्छे से मैं फेंट लेना है, बिल्कुल ये क्रीम बन जाएगी। अब जो लोग एग बिल्कुल भी अलाउ नहीं करते, उनके घर में नहीं खाते हैं, तो वो क्या लेंगे? वो टमाटो ले सकते हैं, आलू का पानी ले सकते हैं या चावल का माड़ ले सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इसे फेंट लिया है। अब इसके बाद मैं वन स्पून चावल का आटा डाल रही हूँ। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप वन स्पून मैदा भी डाल सकते हो, बेसन भी डाल सकते हो। मगर चावल का आटा होगा ना तो काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि चावल का आटा हमारी स्किन को वाइट करता है, टाइट करता है, कलर को फेयर करता है, दाग धब्बों को हटाता है। इसके बाद मैं यहाँ पे हनी डाल रही हूँ। हाफ स्पून आपको हनी लेना है। हनी हमारी स्किन को सॉफ्ट, कोमल, मुलायम बनाएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ड्राई कर देगा, आपकी स्किन को बिल्कुल टाइट कर देगा, तो हनी डालना तो बनता ही है। अब इसे डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ डालेंगे लेमन जूस, क्योंकि अंडा बदबू करता है। जो नींबू होता है नेचुरल ब्लीच का काम करता है, हमारी स्किन को क्लीन करता है, फेयर करता है, दाग धब्बों को हटाता है। अब यहाँ पे मैंने लेमन को भी मतलब जूस को भी ऐड कर दिया है। अब इसे अच्छे से आपको फेंट लेना है, बिल्कुल क्रीम बन जाएगी। और ये जो है ना अंडा जो होता है ना हमारे स्किन को एक तरह से पोषण देता है। अगर आपकी स्किन डैमेज हो चुकी है, ड्राई है, रूखी है, मतलब चमक जा चुका है, तो बहुत जल्दी आपके चेहरे पे एक असर दिखता है। आप कोई ऐसा फेस पैक ढूंढ रहे थे ना, तो ये फेस पैक बहुत ही अच्छा है। ये आपके चेहरे पे तुरंत ही असर दिखाता है। इसे लगाने का तरीका भी मैं बताती हूँ कैसे लगाना है, क्योंकि आप लोग बनाने का देख ले तो लगाने का नहीं देखोगे ना तो फिर रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। तो चलिए मैं फेस पे भी लगा के दिखाती हूँ और इसे कैसे लगाना है, कब तक लगाना है।
तो फ्रेंड्स आपने देख लिया इसे कैसे बनाना। तो चलिए मैं फेस पे लगा के दिखाती हूँ। इसे लगाने के पहले फेस को आपको अच्छे से क्लीन कर लेना। फेस मेरा बिल्कुल भी क्लीन है, मैंने कोई भी मेकअप नहीं किया, बस मैंने लिप कलर ही लगाया है और ये हर वीडियो में बोलती हूँ। तो चलिए आप कोई भी फेस पैक या कुछ भी लगाया करो तो फेस को क्लीन कर लिया करो।
तो फ्रेंड्स इस क्रीम को लेकर के आपको दो से तीन मिनट तक मसाज करना है। मसाज करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। आपकी स्किन की डेड स्किन निकलेगी, ओपन पोर्स जो बड़े हो जाते हैं, खुल जाते हैं, वहाँ जो गंदगी जमा होगी वो साफ़ हो जाएगी, क्लीन हो जाएगी और दाग धब्बों की भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और इससे आपके ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स भी निकल आएंगे। आपकी स्किन को सॉफ्ट, कोमल, मुलायम हो जाएगी, क्योंकि दही है ना, दही हमारी स्किन को बिल्कुल सॉफ्ट बना देती है, कोमल बना देती है और सिक्स मंथ बच्चे जैसी बना देती है और स्किन आपकी जो है ना बिल्कुल चमकदार दमकदार हो जाएगी। तो ये आपको तीन मिनट तक मसाज करना है, फेस मतलब स्क्रब करना है और सर्कुलेशन मोशन में करना है। और यहाँ मुझे लगभग दो मिनट हो चुके हैं, थोड़ी बदबू आती है यार, क्या किया जाए, कुछ पाने के लिए कुछ खोना होता है ना। तो अब इसे फेस पे पूरा अप्लाई कर लीजिए अच्छे से। मसाज करने के बाद और, और अच्छे से आपको इसको पूरा अप्लाई करना है। और जो फेस पैक आपका बचेगा ना उसको आप दूसरे राउंड में, मतलब कि जब 10 मिनट या 5 मिनट हो जाएगा, वो आपका फर्स्ट स्टेप वाला जो फेस पैक है सूख जाएगा, उसके बाद उसे आप दोबारा अप्लाई कर लीजिएगा। मैं वही करती हूँ इस मास्क को लगाने के बाद। जब भी आप एग का मास्क लगाओ या फेस पैक लगाओ, जो भी आप बोलते हो, अप्लाई करने के बाद आपको दोबारा फिर से अप्लाई करना होता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ लगा लिया है। अब इसे मैं फिर जो सूख जाएगा पाँच दस मिनट के बाद फिर से अप्लाई कर लूँगी। और ये देखिए सूख चुका था, मैंने दोबारा अप्लाई कर लिया। अब फेस को मैं क्लीन करके आ रही हूँ, नॉर्मल पानी से क्लीन करना है। क्लीन नहीं, पहले आपको करके मैं दिखा रही हूँ। ये देखिए, और ये हर स्किन के लोग लगा सकते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है, रूखी है, बेजान है तो भी लगा सकते हो, ऑयली स्किन है तो भी लगा सकते हो। और आपकी दस साल ये एज कम भी कर देता है, आपकी स्किन की एज दस साल कम कर देता है, आपके चेहरे पे एक चमक ला देता है, आपके कलर को फेयर कर देता है, आपकी स्किन की सन टैन, मतलब बहुत ऐसी प्रॉब्लम जो होती है ना, सब दूर कर देता है। अब फेस को नॉर्मल पानी से मैं क्लीन करके भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, और मेरे चेहरे पे जस्ट ही चमक आ गया। मैं फेस को क्लीन कर ली हूँ। फेस को अभी अच्छे से मैंने पोछा भी नहीं, क्योंकि मैं टॉल से फेस को बहुत कम ही पोंछती हूँ, क्योंकि झुर्रियों की प्रॉब्लम आ जाती है मुझे फेस पोंछना बिल्कुल भी नहीं। मैं ऐसे नॉर्मली इसको फेस को सूखने देती हूँ और इसलिए मैं बार बार फेस पे हाथ लगा रही हूँ कि जहाँ जहाँ पानी हट जाए।
तो फ्रेंड्स आपने देखा इस फेस पैक को कैसे लगाना है। आपको ऐसे ही लगाना है जैसे मैंने बताया, सेम आपको वैसे ही लगाना है। और इसे आप वीक में दो बार से तीन बार लगा सकते हो, इससे ज़्यादा आपको इसे नहीं लगाना है। और मैं उनको बताऊंगी जिसकी एज ट्वेंटी हो गई वही इसे लगाएगा। ट्वेंटी के पहले आपको इसको लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जहाँ तक कोशिश करेगा ट्वेंटी फाइव के बाद लगाएगा, क्योंकि स्किन की फाइन लाइन्स की जो प्रॉब्लम होती है, झुर्रियों की प्रॉब्लम होती है, वो तो तीस के बाद ही स्टार्ट होती है, पर कभी कभी किसी को ट्वेंटी फाइव के बाद स्टार्ट हो जाती है। और इससे आपकी स्किन तो टाइट होगी, साथ आपका कलर भी फेयर होगा, एक चमकदार स्किन हो जाएगी। और जो आप महंगे महंगे फेशियल कराते हो उससे काफ़ी अच्छा फेस पैक है, क्योंकि ये तुरंत ही असर दिखाएगा। तो चलती हूँ, फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। और मेरे वीडियो आपको बहुत अच्छे लगते हो शेयर भी कर दिया करिए। और आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी प्रेस कर दिया करिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलती हूँ, फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। Okay, bye bye, see you.